Trending Afghani salwar cutting कैसे करें आपको इस वीडियो में समझाने वाली हूँ। तो इस वीडियो को आप पूरी देखिएगा, बीच में बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगी। तो ये वीडियो बहुत आपकी यूजफुल होने वाली है। ये फैब्रिक जो देख रहे हैं दो मीटर का है। तो मैं फीता, चौक, कैंची सब मैं यहाँ पे रख दी हूँ। तो चलिए कपड़ा को खोल लेते हैं, इसको देख लेते हैं। फिर भी मैं माप के देखी हूँ, दो मीटर है। तो ये दो मीटर से मैं afghanisalwarcutting and Stitching सिखाने वाली हूँ। तो जितना भी लेंथ आपको चाहिए उसमें से बेल्ट के लिए छोड़ के फोर फोल्ड में बिछा लेना है। तो यहाँ पे मैं फोर फोल्ड में बिछा ली हूँ। तो यहाँ इस तरह से मैं बिछाई हूँ, बिल्कुल लंबाई की तरफ से फोल्ड कर दी हूँ। तो आपकी सलवार जितना भी लंबाई हो उसमें आपको तीन प्लस करना है। तो ये सैंतीस इंच की मैं रेडी करने वाली हूँ। तो पहले मैं बेल्ट छोड़ के लंबाई यानी लेंथ है कटिंग करने वाली हूँ। तो इस तरह से फीता आपको ऊपर की तरफ छः इंच माइनस कर लेना है, उसके बाद में आपको लेंथ निकालना है। तो ठीक देखिए इस तरह से मैं फीता रख के निकाल ली हूँ। तो यानी फीता रखने के बाद मैं आपको समझा दूँ क्लियर कि यहाँ पे बत्तीस इंच का मैं कटिंग करने वाली हूँ। थोड़ा मार्जिन भी लूँगी इसमें एक इंच एक्स्ट्रा, इसलिए एक नीचे और ऊपर बेल्ट में जॉइंट करने के लिए। तो यहाँ पे मार्क मैं सीधा लगा दी हूँ मोहरी के तरफ से। तो इस तरह से आपको जितना भी मोहरी का चौड़ाई चाहिए उसमें मार्क लगा के फिर डबल इस तरह से ले लीजिए। यानी यहाँ पे आप चौदह ले सकते हैं या सोलह ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे हाफ इंच मार्जिन भी ली हूँ, यानी साढ़े पंद्रह इंच ले ली हूँ इस तरह से। उसके बाद आसन की तरफ हम कटिंग करेंगे तो आसन में भी सेम जिस तरह से बेल्ट लिए हैं छः इंच ऊपर की तरफ छोड़ के, तो उसके बाद नौ इंच पे मार्क लगा लेंगे, यानी छः और नौ इस तरह से सोलह इंच पे आ जाएगा आसन। आसन के लिए नौ इंच लगाने के बाद क्रोच एरिया से लेकर मोहरी तक इस तरह से तिरछा फीता रखना है और यहाँ पे मार्क लगा लेना है आपको। तो इस तरह से मार्क कंप्लीट करने के बाद यहाँ से कट कर लेना है। तो ये देख लीजिए मार्क के ऊपर मैं कट करने वाली हूँ यहाँ से यहाँ तक। तो इस तरह से कट कर लेना है, बिल्कुल आसान तरीका है afghanisalwarcutting and Stitching. और बीच से ये भी पल्ला खोल लेना है। तो मैं आगे भी वीडियो अफगानी का कटिंग और Stitching सिखाई हूँ, पुराने वीडियो को भी देख लीजिए। उसके बाद मैं ये म्यानी लगाने वाली हूँ। तो म्यानी वाली ये आपको एकदम इजी मैं तरीका से समझाऊंगी। तो इस तरह से डबल फोल्ड में फोर फोल्ड में यानी रखी हूँ, सात इंच लंबाई और अढ़ाई इंच चौड़ाई म्यानी के लिए। तो यहाँ देखिए खोलने के बाद पाँच इंच हो जाएगा। तो ये पाँच इंच का चौड़ाई हो गया, सात इंच लंबाई, दो म्यानी होती है। इस तरह से रख दे रही हूँ, आपको बाद में स्टिच करके सिखा दूँगी। तो अभी साइड करते हैं, फिर बेल्ट कटिंग करते हैं। तो बेल्ट के लिए मैं छः इंच प्लस करके, यानी छः इंच लंबाई जो मैं छोड़ी थी उसमें तीन इंच प्लस करके लंबाई नौ इंच लूँगी और चौड़ाई कमर से पाँच इंच लूँगी, यानी इक्कीस इंच का चौड़ाई और नौ इंच का लंबाई बेल्ट कटिंग करना है यहाँ मुझे। तो इससे मार्क के ऊपर कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पे आपको शायद कम दिख रहा होगा, मगर ये आप मेरा मेजरमेंट के हिसाब से कटिंग कीजिए, आपको बिल्कुल सही कटिंग आएगा। और दोनों साइड से सिलाई मोड़ के इस तरह से नेफा रेडी कर लेना है। अगर आपको नेफा लगाना है, अगर आपको बेल्ट लगाना है तो बेल्ट कमर का फोर इंच कम लीजिए, उसके बाद गोल करके यहाँ पे सिलाई करके फिर आप इलास्टिक लगा लीजिए। तो मैं आपसे इलास्टिक लगा के मिलती हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं इलास्टिक लगा ली हूँ कमर में। तो ध्यान रहे जितना आपकी चौड़ाई की हो इलास्टिक उतना आपको प्लस कर लेना है और एक इंच एक्स्ट्रा। इस तरह से फोर फोल्ड में भाग करके यहाँ पे निशान लगा लेना है सेंटर में। तो यहाँ सेंटर में मैं निशान लगा ली हूँ इस तरह से। तो इसको भी साइड में अभी रखते हैं। चलिए अब यहाँ पे घेरा को खोल लेते हैं, घेरा को हटा लेते हैं सलवार की लंबाई को, और इस पल्ला को भी सीधा में इस तरह से रख के म्यानी यहाँ पे रख के नीचे से सिलाई करते हुए ऊपर की तरफ जाना है। फिर यहाँ भी दूसरे साइड भी म्यानी को नीचे से लगाते हुए इस तरह से रखना है। रखकर हाफ इंच के मार्जिन लेते हुए सिलाई कंप्लीट कर देना है। उसके बाद में आपको दिखाने वाली हूँ कि देखिए किस तरह से मैं म्यानी लगाई हूँ, बिल्कुल आसान तरीके से आपको समझा रही हूँ। तो ये आपकी अफ़गानी सलवार को फिर से एक बार और इस तरह से रखना है दूसरे वाला पल्ला को। तो म्यानी से मिलाते हुए यहाँ भी स्टिच कर लेना है और दूसरे साइड भी सेम सीधे में सीधे रखना है और एक दूसरे पर रख के सिलाई लगा लेना है। तो देख लीजिए मैं कैसे तैयार की हूँ। तो लीजिए यहाँ पे मैं म्यानी लगा ली हूँ। इस तरह से आपको म्यानी तैयार कर लेना है दोनों साइड, तो आपकी सलवार फटेगी नहीं, आपको आराम मिलेगा इसमें। घेरा तो है कम से कम इक्कीस इंच डबल में, फिर भी मैं म्यानी लगाई हूँ, डिमांड था इसलिए। अगर आपको म्यानी नहीं लगाना है तो स्किप कर सकते हैं। और इस म्यानी के ऊपर इस तरह से टेकिंग दो दो देना है दोनों साइड से। तो इस तरह से आपको सेंटर पकड़ के मिला लेना है। मिला के इस तरह से आपको एक यहाँ पे कट लगा लेना है या निशान लगा लेना है। तो दोनों साइड सेम सेंटर मिलाते हुए मैं यहाँ पे कट लगाने वाली हूँ कि ध्यान रहे ये सेंटर है। तो उसके बाद में इस तरह से पकड़ना है आपको। तो सात इंच लगभग आपको निशान लगा लेना है सेंटर से। सेंटर से लगाने के बाद दोनों साइड से इस तरह से प्लेट बैठाएंगे। आप अपना पसंद से छोटा या बड़ा प्लेट दे सकते हैं इस तरह से। तो मैं ये दाएं साइड और बाएं साइड दोनों साइड में इस तरह से देने वाली हूँ, ऊपर या नीचे। तो इस तरह से देते हुए आप नीचे तक चले जाएं बिल्कुल। तो मैं आपको रेडी करके दिखाती हूँ कैसे प्लेट देते हैं यहाँ पे। तो चलिए अब रेडी हो गया। तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ सेंटर में भी दो प्लेट दी हूँ, फ्रंट और बैक में, और साइड में भी इस तरह से प्लेट दे दी हूँ, ना बड़ा ना छोटा, नॉर्मल। और इस बेल्ट को इस तरह से पकड़ना है, सेंटर में सेंटर जो ज्वाइंट देख रहे हैं तो बिल्कुल म्यानी के सामने इस तरह से रखना है ऊपर का, और नीचे का भाग इस तरह से नीचे में मिला के सेंटर मिला के रख लेना है।
और जो साइड में कट किए थे उसको मिलाते हुए यहाँ पे गोलाई में स्टिच कर लेना है। तो देख लीजिए मैं यहाँ पे स्टिच लगा ली हूँ, तो आपको खोल के दिखा देती हूँ स्टिच करने के बाद। तो यहाँ पे मैं सीधा करके आपको दिखाने वाली हूँ। तो देखिए यहाँ पे इलास्टिक लग गया, बेल्ट वाली मैं अफ़गानी सलवार बना रही हूँ और इसके साथ यहाँ भी सिलाई लगा देना है इसके ऊपर में। तो यहाँ पे मैं सिलाई बाद में लगाती हूँ, आपको बता दी। तो इस तरह से आपको सिलाई लगा के रेडी कर लेना है इसको। उसके बाद में अब हम चलते हैं मोहरी में कैसे बनाना है। तो अगर आप मोहरी में प्लेट देना चाहते हैं तो प्लेट दे दीजिए, नहीं तो गेदरिन देना है गेदरिन दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गेदरिन देने वाली हूँ, तो डायरेक्शन नहीं देखूँगी, इस तरह से छोटा सा सिलाई लगा दूँगी हाथ से, कच्ची सिलाई, और तागा को इस तरह से पकड़ के खींचूँगी। अगर आप मशीन से चाहें तो मशीन से भी गेदरिन दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मुझे रेडी करना है तेरह इंच, तो तेरह इंच के हिसाब से इस तरह से गेदरिन दे देना है। तो मैं यहाँ तेरह इंच के लंबाई में गेदरिन दे दी हूँ। तो इस तरह से दोनों मोहरी में मैं रेडी कर ली हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे प्लेट दे सकते हैं, तो प्लेट अगर पसंद है तो इस तरह से पाँच इंच का पट्टी कटना है दो पीस, और बुकरम कटना है डेढ़ डेढ़ इंच का, और इसके ऊपर आपको आयरन से चिपका लेना है। तो चलिए मशीन पर मशीन पर मैं समझाती हूँ कैसे लगाना है। तो इस तरह से आपको बुकरम सीधे रखना है और यहाँ से ये गेदरिन वाला मोहरी का जो डिज़ाइन है इसको ऊपर सिलाई लगाना है। तो यहाँ भी मैं हाफ इंच का कपड़ा रखते हुए सिलाई लगा रही हूँ। तो इस तरह से आपको भी लगा लेना है इस सिलाई। तो यहाँ एक सिलाई मैं दे चुकी हूँ। तो इस तरह से बुकरम को यहाँ से फोल्ड करना है, फिर इसके अंदर ये कपड़ा जाएगा इस तरह से बिल्कुल एक समान सिलाई यहाँ से यहाँ तक अंत तक लगा देना है। तो मैं यहाँ पे इस तरह से सिलाई आपको लगा के दिखा देती हूँ, आप भी इसी तरह सिलाई लगा के देखिए। तो यहाँ पे गिदन को संभालते हुए मैं आराम आराम से सिलाई लगा दी हूँ, सिर्फ एक सिलाई लगाई हूँ क्योंकि यहाँ मुझे इस तरह का गोल्डन लेस लगाना है। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस स्किप नहीं करूँगी क्योंकि मुझे इसमें डिज़ाइन देना है लेस से, जैसे कि अफ़गानी सलवार मोहरी से ही पहचान होती है, इसलिए यहाँ पे आकर्षित लगने के लिए मैं दो लेस के इस्तेमाल करने वाली हूँ, एक ऊपर एक नीचे। आप चाहें तो बीच में भी दे सकते हैं, पर यहाँ मैं दो ही दे रही हूँ। तो इस तरह से दोनों मोहरी को रेडी कर लेना है बिल्कुल एक जैसा। तो यहाँ पे रेडी हो गया। उसके बाद फिटिंग सिलाई देना है। तो इस तरह से डबल फिटिंग दे के हाफ इंच का मार्जिन छोड़िए या एक इंच का, फिर यहाँ पे डबल सिलाई देते हुए मोहरी से मिलाते हुए क्रोच एरिया तक आइए और दोनों कपड़ा ध्यान रहे एक समान मिलते जाए और क्रोच एरिया को मिलाते हुए दूसरे मोहरी के साथ सिलाई कंप्लीट कर लीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर कहीं समझ में नहीं आए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ मेरा ये Afghani Salwar Cutting and Stitching आपको पसंद ज़रूर आया होगा। तो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा मेरा वीडियो पे, नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो कमेंट करके आप बोल सकते हैं मेरा ये वाला डिज़ाइन कैसा लग रहा है, इससे पहले भी मैं बना। तो अगली वीडियो में मिलती हूँ आपसे।